जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ संकटा माता की जो पूजा की जाती है उसमें हमें कितनी महिलाओं को जो पूजा में है वो बुलाना चाहिए। पाँच बुलानी चाहिए, सात बुलानी चाहिए या चौदह बुलानी चाहिए, और कब और कैसे जो संकटा माता है वो खिलानी चाहिए। आज के वीडियो में संपूर्ण जानकारी जो है वो आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जान लेते हैं संकटा माता की संपूर्ण जानकारी। सब प्रांत में अलग-अलग तरीके से पूजा जो है वो होती है। जैसे हमारे यहाँ पूजा होती है वो मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। हो सकता है कि आपके यहाँ थोड़ा सा नियम जो है वो अलग हो सकता है। हमारे यहाँ जो संकटा माता है उसमें जब पूजा की जाती है तो पाँच, सात या चौदह जो संकटा माता की पूजा है उसमें जो सुहागन औरतें हैं वो बुलाई जाती हैं। और जैसे संकटा माता है, जैसे संकट पड़ता है, जैसे उनका नाम ही है संकटा माता, तो जब संकट पड़ता है, कोई ऐसा संकट जो आपके हाथ से मान लीजिए कि मतलब आपके बस में है ही नहीं, जो जैसे बहुत कभी कई बार क्या होता है कि आ, कि कोई किसी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है या कुछ ऐसा कार्य जो मान लीजिए बिगड़ता चला जा रहा है, वो बन नहीं रहा है, संकट बहुत ज़्यादा है, परेशानी बहुत ज़्यादा है, तब संकटा माता की पूजा जो है वो बोल दी जाती है, मान दी जाती है। और जब वो कार्य पूरा हो जाता है, जब वो कार्य पूरा हो बन जाता है, तब जो संकटा माता की पूजा है वो की जाती है। जैसे मैं आप सबको समझाने के लिए बताऊं कि जैसे मान लीजिए कोई कोई व्यक्ति है, उसकी बहुत हालत नाजुक है, बहुत ज़्यादा उसकी तबीयत ख़राब है, तो आप मान लीजिए कि आपने बोल दिया कि संकटा माता जल्दी से ठीक कर दो, सब कुछ अच्छा हो जाएगा, तो जितनी भी महिलाएं मिलेंगी मैं संकटा माता आपकी पूजा करूंगी। तो ऐसे में आप जैसे उनकी तबीयत सही हो जाती है तो आप पाँच या सात जो है वो खिला सकती हैं। अगर मान लीजिए बहुत सारे लोगों को ये मान लीजिए बोल देते हैं कि हम दोहरी खिलाएंगे, तो दोहरी का मतलब ये होता है कि जैसे अगर आप पाँच पहले करने वाली थी तो फिर दस करेंगी, या आप सात करने वाली थी तो फिर चौदह करेंगी। इस प्रकार से जो संकटा माता की पूजा में जो महिलाएं हैं वो बुलाई जाती हैं। साथ ही साथ जैसे बहुत सारे लोग क्या होता है कि एक बार मान दिया फिर दोबारा कभी और मान दिया और नहीं खिला पा रहे हैं, तो क्या होता है कि दो पूजा हो जाती है तो उसमें दोहरे लोग खिलाए जाते हैं। तो जो पूजा होती है वो दो दो बार की जाती है। दो बार का अर्थात ये है कि जैसे मान लीजिए कि दो चौकी लगाई जाती हैं, दोनों में अलग अलग संकटी संकटा जो है वो बनाए जाते हैं।
मैंने एक वीडियो डाला भी है, उस पर दोहरी जो है पूजा वो दिखाई गई है, तो आप वो भी चेक जो है वो कर सकते हैं। तो दो चौकी ली जाती हैं, दो चौकी में अलग अलग सारा सामान और सारी पूजा जो है वो की जाती है। साथ ही साथ जो खाने वाली स्त्रियां होती हैं, सुहागन महिलाएं, उनकी भी एक तरीके से जैसे चटाई है या जो भी बिछाया गया है, कोई भी चादर वगैरह, तो वो अलग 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 बैठती हैं। साथ ही साथ जब पूजा होती है तो जो कोछा लिया जाता है या जो मान लीजिए आपके साड़ी के पल्लू में जो पूजा का सामान होता है या जो भी स्त्रियां और पूजा कर रही होती हैं वो प्रसाद देती हैं, और जो कोछे में लेती हैं वो दो लोग होती हैं, एक लोग नहीं ले सकती हैं। मतलब दो पूजा होती हैं तो दो लोग। या कई बार क्या होता है कि जैसे एक ही कोई भी बहन होती है, उन्होंने दोहरी पूजा जो है वो मान दी होती है, तो फिर वो दो जो हैं वो ले सकती हैं, लेकिन जैसे दो पूजा होती है तो जैसे दो लोग ले सकते हैं। मान लीजिए कि सास बहू कर रही हैं तो सास एक सास एक की मतलब ओली जो है वो सास ले ले, एक की बहू ले ले। या कई बार जैसे बहनें कर रही होती हैं तो आपस में जो है वो बहनें बहनें ले लें, तो इस प्रकार से। या कई बार जो ननद है या भाभी हैं तो ऐसे जैसे दो बार पूजा होती है तो दो बार अलग अलग जो आ, कोछा है वो भरा जाता है, तो अपना अपना जो है वो लेना चाहिए। दोनों पूजा को आपस में मिक्स जो है वो नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ जब आपका कार्य जो है वो बन जाता है तो आपको पूजा जो है वो ज़रूर कर देनी चाहिए। कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि नहीं कल करेंगे, परसों करेंगे, अगले हफ्ते करेंगे। जैसे अभी आषाढ़ का महीना चल रहा है और आषाढ़ में जो संकटा माता है या जो सुहागले माता है या जो डला वगैरह चढ़ाए जाते हैं, जो भी पूजा पाठ है वो इस महीने में करना बहुत ज़्यादा शुभता का प्रतीक बताया गया है। तो आप इस महीने में जो है वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी जो है वो नहीं होती है। तो आप इस महीने में भी पूजा पाठ जो है वो कर सकते हैं। फिर सावन के महीने में क्या होता है, ये सारे कार्य जो है वो बंद हो जाते हैं। तो अगर आपके यहाँ ऐसा रिवाज नहीं है तो फिर आप अपने घर का रिवाज के हिसाब से जो है वो देख सकते हैं। वैसे सावन में जो पूजा है वो बंद हो जाती है, महादेव की ही पूजा जो है वो शुरू हो जाती है। तो अभी अभी क्या है, अभी आषाढ़ का महीना चल रहा है, तो अभी आप पूजा पाठ जो भी करना चाहते हैं वो अभी कर सकते हैं। साथ ही साथ कई बार बहनों के ये भी प्रश्न आते हैं कि दीदी सुहागलें कब खिलाना चाहिए और संकटा माता जो है वो कब खिलाना चाहिए। तो देखिए, संकट का मतलब जो संकटा माता है वो आप जैसे बोलते ही हैं संकटा माता, तो वो संकट जब पड़ता है तब संकटे माता खिलाई जाती हैं, और जब खुशी होती है तब सुहागलें खिलाई जाती हैं। तो सुहागलों में जैसे कब खिलाना चाहिए, जैसे मान लीजिए किसी के घर में बच्चा होता है या किसी की शादी होती है या कोई ऐसा कार्य जैसे किसी बच्चे की नौकरी लग जाती है तो खुशी से सुहागलें जो है वो करी जाती हैं। अब वो जो सुहागलें करी जाती हैं वो बहुत सारे लोग मिठाई से, बहुत सारे लोग पुआ से, दही जलेबी से, या बहुत सारे लोग मान लीजिए सात्विक भोजन से जो सुहागले हैं वो करते हैं, तो वो अपने अपने घर की परंपरा के अनुसार जो है वो किया जाता है। तो जो सुहागले होती हैं वो खुशी से की जाती हैं और जो संकटा माता की पूजा है वो संकट पड़ने पे जब संकटा माता को ध्यान किया जाता है, जब उनकी मनौती मानी जाती है, तब जो संकटे माता की पूजा है वो की जाती है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये छोटा सा वीडियो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहा होगा। वीडियो अगर आप सबको पसंद आया है तो आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।